सो गाइस, एक और मेंबर जो है मेरी गैजेट फैमिली के अंदर जुड़ चुका है, जो मेरे हर एक मोमेंट को अपने अंदर स्टोर करेगा और हमेशा के लिए उसे बचा के रखेगा। सो आप भी, मैं भी आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप अपने फ़ोटोज़, वीडियोज़, जो भी आपका जो डॉक्यूमेंट्स है, आप उसको लाइफ टाइम जब तक आप ज़िंदा रहते हैं तब तक आप उसको स्टोर करना चाहते हैं तो आप प्लीज़ वो वाला गैजेट ज़रूर परचेज़ कीजिए। तो चलिए मेरे वीडियो के साथ और मेरे साथ बने रहिएगा। इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, मैं आपके लिए बड़ी मसालेदार चीज़ लाया हूँ, तो be ready to watch. So आप लोग समझ ही गए होंगे कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। मैं बात कर रहा हूँ हार्ड डिस्क के बारे में, एक्सटर्नल हार्ड डिस्क। तो मैंने हाल ही में flipkart से परचेज़ की है, कल समझो ना 2 दिन पहले परचेज़ की थी seagate की 4tb की hard disk, external hard disk जिसको बोलते हैं एक एक्सपेंशन hub. वो एक हार्ड डिस्क के साथ और भी काफ़ी काम करती है, जैसे कि आपके जो फ़ोटोज़ हो गए, वीडियोज़ हो गए, आप अपने फ़ोन से भी उसके अंदर बैकअप ले सकते हैं हर एक टाइम का, मतलब एक सॉफ्टवेयर के थ्रू जो भी होता है वो सब आप उसमें सेटिंग करके बैकअप ले सकते हैं। तो मैं आपको इसी वीडियो में उसके हार्ड डिस्क के बारे में बताऊँगा, जितना हो सके उतना डिटेल सारा मैं कवर अप करके आपके साथ सब कुछ शेयर करूँगा। ये आप देख सकते हैं seagate का 4tb का backup plus hub. इसकी जो मार्केट वैल्यू है वो है कुछ, यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, सॉरी, ये कहाँ है, इधर लिखा होगा, हाँ उल्टा पकड़ा। इसकी मार्केट वैल्यू है कुछ 13,000 समथिंग कुछ होगी, 12,500। पर ये flipkart पर जैसे कि अभी आप देखोगे तो ये आपको 7,500 में मिलेगा। तो अभी हम इसकी करेंगे unboxing. सबसे पहले मैं आपको इसके फंक्शंस दिखा देता हूँ। ये मैकबुक के साथ भी काम करता है और इसके अंदर कुछ इंक्लूडेड कुछ सॉफ्टवेयर भी है जो आपको हेल्प करेंगे बैकअप के लिए। तो चलिए अभी इसकी थोड़ी ओपनिंग की जाए।
वो स्पीड आपको करनी पड़ेगी।
मेरे से ज़्यादा तो उतावल मेरी वाइफ को देखने में। आराम से आराम से। <laughs> तो इसके साथ कुछ दिए हुए इसके पत्र, तो इसके बारे में कुछ बताएंगे, इसको कोई पढ़ने की ज़रूरत है नहीं इसको। तो ये हमारा main product backup hub plus 4 terabyte की हार्ड डिस्क के अंदर, और साथ में ये दिया हुआ इसका पावर सॉकेट, तो इसको खोलो तो, और साथ में इसका डेटा केबल भी दिया होगा। इसमें इन्होंने ये भी कुछ दिया है कि Adobe creative cloud photography plan में कुछ 3 महीने का ये साथ में गिफ्ट फ्री देते हैं, जो मेरे बिल्कुल भी काम का नहीं है। और ये कुछ इसके डेटा रिकवरी सर्विसेज के बारे में कुछ दिया हुआ है, ये सब हम बाद में देखेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें 3 प्रोडक्ट दिए हुए हैं। एक तो ये इसका ये seagate backup hub, और साथ में ये इसका डेटा केबल जो इसके साथ काम करेगा, और साथ में इसका पावर प्लग, पावर सॉकेट, और ये इसका आगे का जो होता है प्लग, ये मतलब ये यूनिवर्सल है कि कहीं भी इसको हम यूज़ कर सकते हैं, इसलिए ये साथ में दिया हुआ है। और ये आ गया मेन इसका, ये क्या है, दो दिए हुए क्या? हाँ, ये दो तरीके के दिए हुए। तो चलो एक खोलो तो इसको। ये यूनिवर्सल है जो इसके आगे ये इसके जुड़ सकता है। ये तीसरा वाला खोलो, ये सारे खोल दो एक बार। कितने 4 टाइप के दिए। इसका मेन पावर सॉकेट,
बोलो।
इसको यहाँ से प्रेस करना है और इसको यहाँ से पीछे खींचना है। इसके आप ये जो है ये दूसरे भी आप लगा सकते हो अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो अभी मैं हर एक तो ये लगा के बताने वाला नहीं हूँ, तो मेरे को तो जो है ये मेन ये लगाना है। तो चलो पावर सॉकेट तो रेडी हो गया। इसकी जो बॉडी डिज़ाइनिंग है वो काफ़ी बढ़िया है, और ये फुल्ली प्लास्टिक यूज़ किया हुआ है इसमें, और प्लास्टिक मटेरियल भी काफ़ी अच्छा है। तो जैसे कि आप ये देख सकते हैं कि ये जो है इसके पीछे ये दिया हुआ है पावर सॉकेट और साथ में इसका वो USB transferring cable के लिए सॉकेट और आगे दिए हुए USB port. तो USB port जो दिए हुए है उसका यूज़ ऐसा है कि समझो कि अगर अब इसमें तो ये 4TB support कर रहा है और आपके पास कोई एक्सटर्नल हार्ड डिस्क है या पेन ड्राइव है तो आप इसके अंदर कनेक्ट करके आप वो भी इसको यूज़ कर सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हैं इसका डिज़ाइन जो है काफ़ी बढ़िया है और इसके नीचे इसका कुछ सीरियल नंबर समथिंग लिखा हुआ है। और ये जो नॉर्मल जो कंप्यूटर की हार्ड डिस्क होती है उससे थोड़ा सा बड़ा है। जैसे अभी हम इसको पावर ऑन करेंगे तो वैसे ही इसकी ये जो सिंबल है seagate का वो इसमें लाइट शुरू हो जाएगी। तो चलिए अब इसको हम पावर ऑन करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने अभी इसको स्विच ऑन कर दिया है और स्विच ऑन करने के बाद इसकी लाइट भी यहाँ पे ऑन हो गई है। और इसका जैसे कि आप ये देखिए कि ये जो इसकी जो मैं ये चीज़ बताना भूल गया था कि इसकी जो ये 2 USB port है इसे आप अपने डिवाइस भी चार्ज कर सकते हैं। और अभी मैं आपको इसके अंदर मेरा USB जो जैसे मेरे अलग से जो हार्ड डिस्क है, मेरे पास एक और 1 टेराबाइट की हार्ड डिस्क है, तो मैं इसको आपके साथ कनेक्ट करके मैं बताऊंगा कि इसके अंदर भी आप 2 हार्ड डिस्क या फिर पेन ड्राइव जो भी आपको स्टोरेज है वो आप इसमें शुरू कर सकते हैं। पर सबसे पहले आपको आपकी जो रिमूवेबल डिवाइस है वो आपको इसके अंदर लगानी पड़ेगी इसके साथ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये जो मेरा OnePlus का सेकंड फ़ोन है वो भी अभी चार्ज होना शुरू हो गया इससे। और अभी मैं इसके साथ मेरी सेकंड हार्ड डिस्क इसके साथ अभी मैं अटैच करूँगा। ये जो मेरे पास ट्रांसकैन कंपनी की हार्ड डिस्क है और मैं अभी इसको इसके साथ अटैच कर रहा हूँ। और अभी हम देखेंगे कि ये कंप्यूटर में ये 4 टेराबाइट भी शो होगी और ये भी जो 1 टेराबाइट की मेरी हार्ड डिस्क है वो भी शो हो जाएगी। तो जैसे कि आपको मैंने बताया, मैंने मेरे इस हार्ड डिस्क के साथ मेरी एक्सटर्नल हार्ड डिस्क भी मैंने ज्वाइन कर ली है। तो अभी ये जो है इसके साथ ही ऐसे अलग से दिखाती है। अब जैसे कि अभी मैं आपको बताऊंगा कि इसका जो ट्रांसफरिंग रेट है वो ट्रांसफरिंग रेट कितना आता है। अब जैसे अभी मैं यहाँ से कोई भी एक बड़ी फाइल उठाता हूँ। अब जैसे कि अभी मैं ले लेता हूँ एक ऑपरेटिंग सिस्टम ले लेता हूँ कोई, जैसे कि विंडोज़ 10 का कितने GB का है, यह है 4.37 GB। तो अभी मैं इसको करूँगा कंट्रोल C, पीछे जाऊँगा और इसके अंदर जाके पेस्ट। तो देखिए धीरे धीरे जो है वो स्पीड इसकी इंक्रीज़ हो रही है। तो जैसे कि अभी आप इसकी स्पीड देख सकते हैं कि इसकी स्पीड आ रही है 40 Mbps पर सेकेंड। कंपनी बोलती है कि 127 या 138 Mbps पर सेकेंड की आ रही है, पर इतनी नहीं आ रही है। ये शायद से मुझे लग रहा है कि मैंने मेरी हार्ड डिस्क के साथ कनेक्ट की है इसलिए ये ऐसा हो रहा है। और फिर अब मैं मेरी हार्ड डिस्क डायरेक्ट लैपटॉप के साथ कनेक्ट करके चेक करूँगा। तो इसको मैं अभी कर देता हूँ बंद। चलो अभी हार्ड डिस्क निकाल दो और डायरेक्ट यहाँ पे इसके कनेक्ट कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए मेरी हार्ड डिस्क जो है ओपन हो चुकी है। ये वाला operating system, Windows 10, control copy, ठीक, SPC, save, paste. तो कोई भी फ़र्क नहीं है, चाहे मैं मेरी एक्सटर्नल हार्ड डिस्क मेरे लैपटॉप के साथ लगाऊँ या फिर मैं इसके साथ लगाऊँ। इसकी मैक्सिमम स्पीड 39 Mbps पर सेकेंड है। तो ये जो आप जो USB ports देख रहे हैं ये 3.0 है दोनों के दोनों, इसलिए हम इससे लगभग थोड़ा तो डेटा ट्रांसफरिंग फास्ट कर सकते हैं। और ये जो इसके जो सॉफ्टवेयर है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये मैक के लिए और ये है विंडोज़ के लिए। तो इस सॉफ्टवेयर से आप जो है अपने जो ये डिवाइस है आप उसको इंटरनेट के थ्रू रजिस्टर कर सकते हैं। तो उसकी वीडियो मैं आपको नहीं शो करूँगा क्योंकि अभी हाल फिलहाल मेरे पास इंटरनेट की सुविधा नहीं है।
सो दोस्तों, ये जो प्रोडक्ट है मैं बेसिकली सबको मैं रिकमेंड करना चाहता हूँ जिसको अपना डेटा बहुत प्यारा है, जिसको अपने फ़ोटोज़ बहुत प्यारे है। तो इसका जो कैपेसिटी है मैंने इंटरनेट पर सर्च किया था 1.2 बिलियन तक, सॉरी 1.2 मिलियन या फिर बिलियन जो भी है, पर मिलियन बिलियन के अंदर ही आप अपने फ़ोटो सेव कर सकते हो और उसी के ही मेजरमेंट के अंदर आप अपने वीडियोस भी सेव कर सकते हो। और ऐसे देखो तो ये काफ़ी सेफ़ है और सिक्योर भी है। आपको ये ऐसे पोर्टेबल हार्ड डिस्क की तरह ये काम नहीं करती, जैसे कि समझो कभी हार्ड डिस्क करप्ट हो गई, आप इसको अलग से आप रख सकते हैं और इसको एनी टाइम आप इसके साथ जो इसमें वीडियोस होती है आप इसको अपने टीवी में भी कनेक्ट कर सकते हैं। इफ़ अगर आपका ये जो हार्ड डिस्क है आपके राउटर के साथ कनेक्ट हुआ तो, और आपकी टीवी अगर स्मार्ट है तो आप दोनों को कनेक्ट करके आप इसके अंदर जो आपने स्टोर किया है वीडियोस फोटोज़ आप आराम से देख सकते हैं। उसके ऊपर वीडियो मैं अगले टाइम बनाऊँगा। और मैं ये भी कहना चाहता था, अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें, और ये अपने दोस्तों के साथ ये वाली वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा।